स्रावस्ती में पूरू मंत्री संगराम सिंग के भतीजे मानवेंदर सिंग ने स्रावस्ती लोगसबा सीट से चुनावी हुंकार भरती है आज सेकड़ों गाड़ियों के काफिले के साथ मानवेंदर सिंग ने मद्दाताओं से संपर किया और उनकी समस्याओं से रूबरू हुए जगा जगा लोगों ने मल्यारपन कर मानवेंदर सिंग का स्वागत भी किया बताते कि सुरावस्ती लोकसभा सीट से मानवेंदर सिंग के चुनावी मैदान में उतरने के बाद इस सीट के समय करण काफी दिलचस्थ हो गए हैं फिलहाल सुरावस्ती से बीजेपी के दद्दन मिश्रा सांसद हैं मीडिया गर्मियों से बादचीत के दोरान मानवेंदर सिंग ने कहा कि उन्होंने लोगों से मुलाकात कर उनकी समस्याओं के बारे में पूछा जिने दूर करने का प्रियास किया जाएगा ते तुम में आपके चाचा समाज के सेवा करते आएहें क्या आपकी अकांचा है सहुस्ति जले स इसलिए मैं मैधान में उत्धान के जन्परतिनी जन लोगों की सेवा कर सकूं लाओं गौंगाओं nä aja के का दुख, दर्द समदbnाइएग, क्या समाज, किसान को दिकते हैं प्रेएं लिक्ड़ा और दुखते हम की अपने तमाम सातियों के साथ। आज आप जनता से भी मिले उनका बढ़र्द भी जाना पर जमीन पर उतर करके आपके अधिकान साथ काम जींगे पर, क्या से भी लगा जा रहे हैं आने वाले लोग सर्इस है, क्या से मदद करी जा सके अपने लोगों की पहली कोशिश यही योगी सरकार भले ही किसानों को फसलों का उचित मुल दिलवाने के लिए आदेश जारी कर रही है लेकिन बाराबंकी के रामसनेही घाट के भिटरिया विपणन केंदर में योगी सरकार के आदेश की धजियां उड़ रही है और धान खरीद में धांदली की जा रही है ये आरोब लगाया है धान की फसल बेचने आये किसानों ने किसानों ने आरोब लगाया है कि विपणन केंदर पर तैनाध अधिकारी जादातर नदारत रहते हैं जिसकी वज़ा से केंदर दलालों काटा बनकर रह गया है और कमिसन खोरी के चकर में लाइन में खड़े किसानों की धान ना खरीद कर बिचोलीयों की धान खरीदी जा रही है और किसानों का धान ट्रेक्टर ट्रॉलियों पर लदा सुक रहा है किसानों की माने तो वे तैसिल दिवस में जगाय दर्ज करा चुके हैं लेकिन उसके बावजूद अधिकालियों ने मामले को लेकर लापरवाह रवया अक्तियार कर रखा है। हालां कि जब राम सनेही घाट के SGM साहब से मामले को लेकर बात की गई तो वही गुणवत्ता पूर्वक धान खरीद करवाने का आस्वासन देते नजर आए। इस समद्ध में बताया गया है मुझे आपके दावाण। मैंने बोल दिया है मारी टन इस्पेक्टर को कि जिस भी वक्ति का जिस भी किसान का धान या ट्रॉली लेके लाइन में लगा हुआ है। जालोन के कौँच विकासखंड में शनिवार को शेत्र पंचायत की समिक्षा बैठा कायूजन किया गया जिसमें उपजिला अधिकारी गुलाब सिंग के साथ कौँच विधायक और गई आलाधिकारी मौजूद रहे। इस दोरान मौजूद गिरामपर्धानों और गिरामबंचायस कदस्यों ने गरामीण इलाकों में चलाई जा रही विकासखंड काष्वारकल के लापरवाही सामने आ गई जिसके बाद अधिकारी को सक्त लफजों में ध्रायद दी गई और विकास्ड कारीों को जमिन इसतर सक रूप जरूर दिया गया जिसे बीजेपी सांसद और रेलवे दिकारियों ने फैजाबाद रेलवे सेशन से दिल्ली के लिए हरी जंडी दिखा कर रवाना किया बतादें कि प्रोजेक्ट उतक्रस्ट के दैद इस पुराने कोज को नया रूप दिया गया है कोज की दिवार इसलिए लगातार इसके लिए प्रयास हो रहा था कि इसमें नए कोचिज लगाये जाए लेकिन नए कोचिज इतनी तेजी से निर्मान नहीं हो पा रहें कि एक साथ चार रहेक बदल सकें क्योंकि फैजाबाद दिल्ली जो है दिल्ली से पदमावत एक्सप्रेस बन जाती है झाल